दोस्तों, बहुत सारे लोगों का सवाल ये होता है कि pagemaker से हम pdf कैसे बनाएंगे। हम pdf बनाते हैं तो वो ऑप्शन आता ही नहीं है, पता नहीं क्या-क्या एरर दिखाने लगता है। तो उस कंडीशन में हम pagemaker में pdf कैसे बनाएंगे। अगर मैं यहाँ से देखता हूँ कि यहाँ पे pdf बनाने के एक बाहरी ऑप्शन दिया गया है और एक यहाँ पे फाइल में चल करके यहाँ भी एक ऑप्शन दिया गया है, और चाहे यहाँ से आप बना लें या यहाँ से बना लें, ये कभी-कभी pagemaker में pdf नहीं बन पाता है। हालांकि मेरे सिस्टम में अभी ये देख लीजिए कि pagemaker का वो pdf बनाने का ऑप्शन आ रहा है और कुछ सॉफ्टवेयर में नहीं आता। उसके लिए हम क्या करें ये आप देख लीजिए। है सबसे पहले चलना है आपको कंट्रोल पैनल में। कंट्रोल पैनल में चलने के बाद लिखा हुआ है device and printers. Device and printer में चल करके यहाँ आपको चलना है ऐड अ प्रिंटर, यहाँ लिखना ऐड अ प्रिंटर। यहाँ कभी-कभी थोड़ा सा टाइम ले लेगा, बाकी इसकी प्रोसेसिंग के बाद आगे मैं बताता हूँ। अब यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पे बिल्कुल ब्लैंक आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है, सिर्फ ये हाईलाइट जो हो रहा है कैंसिल वाला ऑप्शन हाईलाइट हो रहा है, नेक्स्ट वाला ऑप्शन हाईलाइट नहीं हो रहा है। यहाँ लिखा हुआ है the printer that I want isn't listed, यानी कि वो प्रिंटर जो हम चाहते हैं इसमें लिस्ट नहीं है, लिस्टेड नहीं है। तो यहाँ पर हम ओके करेंगे। ये लिखा है my printer is a little older, help me find it. तो ये वाला करेंगे तो मुझे लगता है इसमें नहीं आएगा, इसमें भी नहीं आएगा। आपको चलना है सबसे नीचे वाले ऑप्शन पर, यहाँ चलना है आपको, आगे बढ़ाना है इसको। बढ़ाने के बाद ये लिखा है यूज़ एन एग्जिस्टिंग पोर्ट। तो ये बहुत सारे इसके पोर्ट होते हैं, तो कौन सा पोर्ट लेना है तो आप ले लीजिए। मैं ये दो पोर्ट यूज़ कर चुका हूँ, मैं ये वाला लेता हूँ। ये लेने के बाद लिखा हुआ है या क्रिएट न्यू पोर्ट, आगे क्रिएट भी कर सकते हैं, तो क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। आगे हम बढ़ाते हैं। बढ़ाने के बाद यहाँ देखेंगे ना तो कभी-कभी कुछ चीज़ जो है यहाँ पे कुछ कैटेगरीज दी जाती है, जैसे लिखा है जेनेरिक, एचपी, प्रिंट्रॉनिक्स, ये जेनेरिक लिखा है ना, जेनेरिक में भी इसे चेक कर सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें आ रही हैं। तो हमें इसमें जो है नहीं मिलेगा। जैसे एचपी है, एचपी का भी आप चेक कर सकते हैं। एचपी में कोई चीज़ आपको लेना हो, आ, कोई प्रिंटर इंस्टॉल करना हो, यहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कि इसमें सारे ऑप्शन नहीं आ रहे हैं, जो आपको प्रिंटर चाहिए वो सारे ऑप्शन नहीं आ रहे हैं, तो हमें यहाँ देखना होगा, विंडोज़ अपडेट करना होगा, विंडोज़ अपडेट। तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले ये प्रिंट्रॉनिक्स, ये लिखा है प्रिंट्रॉनिक्स, ये वाला मैंने इंस्टॉल किया था, तो उसको मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ आप देखेंगे ना, लिखा हुआ प्रिंट्रॉनिक्स पे जैसे चलेंगे, यहाँ लिखा है Printronix T six two zero six P S oblique pdf. तो इसमें से कोई भी प्रिंटर आप जो है इंस्टॉल कर सकते हैं। यानी ये पोस्ट स्क्रिप्ट, पी एस फॉर लिखा है पोस्ट स्क्रिप्ट। जब हम pdf बनाते हैं तो pdf बनाने के लिए वो पोस्ट स्क्रिप्ट प्रिंटर वो मांगता है, तो वही प्रिंटर हम यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद, वो इंस्टॉल करने का तरीका भी मैं बता रहा हूँ कहाँ से कैसे करेंगे। तो यहाँ चल करके आप देख रहे हैं ना ये प्रिंट्रॉनिक्स। फिर आप सोचेंगे कि हमारे सिस्टम में तो ये आ ही नहीं रहा है, कभी-कभी होगा कि ये आएगा भी नहीं, प्रिंट्रॉनिक्स आएगा भी नहीं। तो कैसे आएगा वो, इसमें बहुत सारी लिस्ट आ जाएगी। आपको यहाँ करना है विंडोज़ अपडेट, यहाँ चलेंगे तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा। ये टाइम लेने के बाद ये विंडो थोड़ी देर के बाद अपडेट होकर के जितने भी प्रिंटर उसमें होते हैं बाय डिफ़ॉल्ट वो सारे प्रिंटरों की यहाँ पर लिस्ट दिखा देगा। ये लिस्ट जब आ जाएगी तो उसी में से हमें सेलेक्ट करना है कि प्रिंट्रॉनिक्स पे चलना है। प्रिंट्रॉनिक्स पे चलने के बाद आपको देखना है कि कौन सा हमें प्रिंटर इंस्टॉल करना है। अब आप देख सकते हैं इसमें देखिए कितने सारे अब प्रिंटर आ गए। अभी तक जो है ज़्यादा लिस्ट नहीं दिखाई दे रही थी, देख लिए, देख रहे हैं अब कि ये इतने सारे प्रिंटर की लिस्ट आ गई है। तो यहीं से हम ले लेते हैं, जैसे हम P प्रेस करते हैं, P प्रेस करते ही यहाँ P की कैटेगरी में आएंगे, यहाँ लिखा है प्रिंट्रॉनिक्स, ये आ गया। प्रिंट्रॉनिक्स पर चल करके ये पहला ऑप्शन जो आ रहा था यही वाला मैंने ले लिया, ये Printronix T eight two zero four P S oblique P D F. तो यहाँ से ये वाला हम इसको नेक्स्ट करते हुए चले जाएंगे, इसे आगे अपने आप जो है ये इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ देखेंगे इसकी लिस्ट आ जाती है, ये प्रिंट्रॉनिक्स टी ए लिखा हुआ है, ये वाला प्रिंटर इंस्टॉल हो गया। इंस्टॉल होने के बाद अब आप pdf बनाएंगे तो बड़े ही आसानी से ये जो है pdf बन जाएगा। आप यहाँ चलेंगे, चाहे यहाँ कर लीजिए, और जो भी पी, जिस पेज को बनाना हो pdf यहाँ पर आप उसका नाम लिख सकते हैं, यानी पेज नंबर दे सकते हैं, या पूरे को बनाना है तो वन टू थ्री ऐसे कर देंगे, वन से लेके थ्री तक ये एक्सपोर्ट करेंगे तो ये अपने आप pdf बन जाएगी। जैसे यहाँ पर करते हैं हम, आ, जैसे लिखता हूँ मैं, इसका कोई नाम दे देता हूँ, जैसे लिख दिया ट्यूटोरियल, सेव करेंगे तो ये जो पहले पेज में ये बना हुआ था, दूसरे पेज में ये बारकोड बना हुआ था, तीसरे पेज में ये बारकोड बना हुआ था। ठीक है, तो ये कितने आसानी से बन के तैयार हो गया। तो उम्मीद है आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम pagemaker से pdf बनाते हैं।